Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पे कंप्लीट newspaper analysis करते हैं, हर एक पर्टिकुलर पेज से UPSC की PRELIMS और MAINS की न्यूज़ को डिस्कस करते हैं। डेली के बेसिस पे मंडे टू फ्राइडे एक आंसर राइटिंग की जाती है। आज है संडे तो आज इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स तो नहीं आते, बट science एंड टेक के आर्टिकल्स हम पब्लिश करेंगे। बट मेजर इन्फॉर्मेशन 25 December से, यानी कि क्रिसमस और न्यू ईयर की सेल 5 दिन के लिए है लगातार। और हमने जैसा भी बताया है कि 22 से 24 मेंबर की टीम है। आज शाम को आपको व्लॉग भी मिलेगा, मैं लिंक डालूंगा और कल भी किस environment में हम क्रिएट कर रहे हैं ये सब मैं एक्सप्लेन करते हुए चलूँगा। बट अभी हमारी जो डिस्काउंट सेल चल रही है वो है life time PDF plus video, ठीक है, और वो भी UPSC कंप्लीट पैकेज, राइट। तो आप ले सकते हैं हमारा क्रिसमस प्लस न्यू ईयर का प्लान, जिसमें है गारंटेड 60 बैच। उसकी आपको लिंक पता चल जाएगा क्या क्या चीज़ें हैं। हालांकि वैसे पूरा है UPSC PRELIMS plus MAINS, PRELIMS के अलग नोट्स होंगे, उनकी वीडियो होंगी, डेली लाइव क्लासेज होंगी, एक Current affair की वीडियो होगी, राइट। ये सिर्फ 1499 रुपीज़ में है, 1499 रुपीज़ में ईयरली प्लान भी होगा, टेस्ट सीरीज भी होगी। अलग अलग प्लान के लिए आप इस गिवन नंबर पर कॉल कर सकते हैं। आपको पेमेंट करनी है, बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर, ऊपर वाले नंबर पर 7505134891 पर, इस पर Google pay फ़ोन पे कर सकते हैं। जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप करनी है। हम आपको अपने एक व्हाट्सएप ग्रुप से ऐड कर लेंगे गारंटेड 60 बैच का। दूसरा बैच है अर्ली बर्ड डिस्काउंट रेट है इसमें, यानी कि जो पहले 60 जो सीट अवेल कर लेगा उसके बाद हम अपना रजिस्ट्रेशन बंद कर देंगे। तो ट्राई ये कीजिए जल्दी जल्दी, सिर्फ 5 दिन का है, लाइफ टाइम प्लान है, life time video plus PDF का। वो वीडियो हमेशा रहेंगी, आ, कोई उस पर एक्सपायरी डेट नहीं है। वो PR publication में नहीं मिलेंगे, एप्लीकेशन में आप मोबाइल एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हो, बट आपको वो वीडियो कहाँ मिलेंगी, लिंक के थ्रू मिलेंगी, ठीक है। नाउ कुछ इस तरह का गारंटेड 60 बैच है, 64 बच्चे यहाँ पर ऐड हो गए हैं, बट यही सेकंड चैनल बनेगा और सिमिलर लिंक आपको मिलेंगे। देखिए डॉक फाइल है जहाँ पर polity, एपिक अक्टूबर मंथ की, UPSC इकोनॉमी है, ये PRELIMS के लिए 73 पेज की। आप यहाँ पर पीडीएफ फॉर्मेट में सभी लिंक भी आपको मिल जाएंगे सीक्वेंस वाइज। ये देखिए ईयरली प्लान का लिंक है, एक बार इसमें हमने आपको ऐड कर दिया तो आप सब एक्सेस कर पाएंगे। ये polity वाइज है, क्लास 27 अक्टूबर मंथ का Current affair चल रहा है अभी हमारा, ठीक है, उसकी वीडियो है पर्टिकुलर, उसकी पीडीएफ होंगी। और किसी ने ये पूछा था इंडियन आइडल वाला फेमस पवनदीप, ये पता नहीं किसने पूछा था, पर ये एक बच्चे का क्वेरी था। बट हम बात करते हैं आज के newspaper analysis पे, ज़्यादा हम डिटेल में डिस्कस नहीं करेंगे, बट मैं चाहता हूं कि यार सब मास लोगों को पता चले और एक साथ आप क्या करो, अवेल करो, और life time video quality content के साथ। जो चीज़ आपको करीबन करीबन 1.5-3 लाख की पड़ती है वो सिर्फ हम 1500 में आपको अवेल करवा रहे हैं। चलिए आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले आज के नोट्स पे ध्यान देते हैं। 26 December के drug controller general of India DGCI के बारे में जानेंगे, नेशनल एयर क्वालिटी इंडेक्स क्या है इसके बारे में जानेंगे, raising legal age of marriage for women, ये 18 से 21 साल का भी चल रहा है, प्रोज और कॉन्स दोनों ही हम देखेंगे, राइट चैलेंजेस देखेंगे हम।
और सबसे बड़ी बात अगर मैं बात करूं आज का, चिलिका लेक मेंशन है आज के newspaper में, PRELIMS प्लस MAINS सब देखेंगे। यहाँ पर है जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप, ठीक है, telescope, James space James space Webb telescope है, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और नेक्स्ट जनरेशन स्पेस टेलीस्कोप है ये, आपने हबल टेलीस्कोप, ये बहुत सारी चीज़ें सुनेंगी होगी। तो हम ये करेंगे जीएस पेपर थ्री का James Webb space telescope, right. उसकी मैं इमेजेस भी आपको दिखाऊंगा। फिर है न्यूक्लियर रिएक्टर क्या होता है, आज ये science एंड टेक के क्वेश्चन रहेंगे। और देखिए यहाँ पर ये ज्वाइन कर लिया है प्रवीण कुमार सान्याल जी ने, और ये इसी तरह से आपको 1499 वाले बैच में ये सब Current affair मिल जा रहे हैं, लाइफ टाइम रहेंगे मतलब, ठीक है। ये पीडीएफ प्लस वीडियोस, तो हमारा मेजर एम क्या है वो आपको समझ में आया होगा। बट मैं यहाँ पर ये कहना चाहता हूँ कि आपने अगर सब्सक्रिप्शन लिया है तो आप अपने बगल वाले को भी बताओ, ठीक है, जो अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि ये सभी के लिए है, जो अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, जो अफोर्ड कर पा रहे हैं, ताकि उनको पता चले, क्वालिटी कंटेंट मिल जाए और रेगुलर एक टाइम टेबल बन जाए, ठीक है। उसमें टेस्ट सीरीज ये सब इंक्लूडेड रहेंगे। आगे की जितने भी बुक हम पब्लिश करेंगे, test series, subject wise, polity, history, geography, वो सब आपको इसमें ही मिलेगा। नाउ बात करते हैं आज की न्यूज़ की। Jabs for fifteen eighteen group from January three, booster for senior from January ten. Booster मतलब जिनको सेकंड डोज लग भी चुकी है उनको दोबारा एक डोज दी जाएगी। थर्ड डोज की बात की जा रही है, पहला पॉइंट ये रहा। दूसरा पॉइंट क्या है, jabs for fifteen eighteen group from January three. Omicron variant South Africa का आपको देखने को मिल रहा है, बहुत ज़्यादा फैल रहा है, तो उसके बेसिस पे भारत सरकार वैक्सीनेशन की डोजेस बढ़ाने की बात कर रही है। ओमिक्रॉन वेरिएंट सबसे पहले कहाँ आइडेंटिफाई किया गया? साउथ अफ्रीका में। तो पीएम मोदी, नरेंद्र मोदी जी ने अनाउंस किया सैटरडे को, जो टीनेजर हैं पंद्रह से अठारह वर्ष के हैं उनको भी वैक्सीन दी जाएगी। कोवैक्सीन को क्लियर कर दिया गया है जो बारह साल के ऊपर हैं। और ये जो क्लियर या अप्रूवल कौन देती है, ये सबसे बड़ी बात है। तभी मैं ये जो बॉडी है बार बार आपको बताना चाह रहा हूँ, ये है drug controller general of India, right. तो सबसे पहले हम देख लेते हैं drug controller general of India को। UPSC PRELIMS 2021 में ये पूछा जाएगा, drug controller general of India ये किसके अंदर आता है? सीडीएससीओ के अंदर आता है, central drug standard control organisation. ये क्या है? यही रिस्पॉन्सिबल रहती है ब्लड और ब्लड प्रोडक्ट्स के लिए आ, जो लाइसेंस या अप्रूवल मिलता है, right. Now it prepares and maintain national reference standard, it act as a appellate authority की तरह भी काम करता है। यानी कि बहुत सिंपल सी भाषा में अगर बताऊं, जो ब्लड या ब्लड रिलेटेड जो भी वैक्सीन आपके ब्लड से होते हुए जाती है ना, उन सब की अप्रूवल कौन देता है? डीजीसीआई, डीसीजीआई, ठीक है। ब्लड की अप्रूवल यानी कि मतलब क्या है, वैक्सीन लगेगी तो ब्लड के अंदर ही तो जाएगी ना, खून निकलता है ना उसमें ही, तो वही चीज़ ब्लड से रिलेटेड जितनी भी वैक्सीन बनेंगी जो आपके बॉडी के अंदर जाएंगी, उन सब की जो अप्रूवल देगा वो डीसीजीआई देगी। वो किसके अंदर आती है? सीडीएससीओ के अंदर आती है। ये एक डिपार्टमेंट है, उसके अंदर डीसीजीआई है और यही अप्रूवल देता है। ऐसे आपको याद रखना है, क्या पूछा जाएगा ये आपको याद रखना है, ठीक है। नाउ बात करते हैं European Omicron trends offer Kerala के की लेसन। वही बात करते हैं जो Current affair में कल मोदी जी ने देखा, मतलब अनाउंस किया था, जो मैं अभी पूरी बात की वैक्सीनेशन से लेके बूस्ट से लेके, वो यही चीज़ है। तो इसको न्यूज़ हम पढ़ क्यों रहे हैं फिर अगर सेम ही बात है तो? नहीं, इसमें दो चीज़ें हैं। यहाँ पर एक्सपर्ट का क्या मानना है, बहुत बड़ी बात कह दी उन्होंने कि ओमिक्रॉन वेरिएंट तो सफ़र कर रहा है इंडिया, जो डेल्टा वेरिएंट था वो भी सफ़र कर सकता है भारत, और उसके भी बहुत सारे केसेस, मल्टीपल केसेस देखने को मिले हैं। तो यहाँ पर मैं अगर बात करूँ टोटल जो हेल्थ सिस्टम है, जो हमारा हेल्थ सिस्टम है वो सही नहीं है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है? हमें अपना जो फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है, सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में बात करूं, जिसमें एजुकेशन आता है, शिक्षा आती है, स्वास्थ्य आता है, वो हम डिटेल में जानेंगे। और मैं कहूँगा ये छापने के लिए तो ये ये वाला जो पोर्शन है, एक न्यूज़ तो हमेशा, क्योंकि ये डेली के बेसिस पे चेक की जाती है, अब डेली हम पढ़ाएंगे नहीं, तीस सेकंड में उसको रिवाइज कर लेंगे। But air quality severe category में आ चुकी है, एयर क्वालिटी धीरे धीरे डिट्रॉय हो रही है, जैसा जैसा विंटर होता है एयर क्वालिटी आपकी और ज़्यादा गिरते रहेगी। ना बात करते हैं ये है क्या, एयर क्वालिटी है क्या, ये किसके बारे में बात की जा रही है। National air quality index prelims general studies paper three, छः कैटेगरीज हैं, गुड है, सेटिस्फैक्ट्री है, मॉडरेटली पॉल्यूटेड है, पुअर है, वेरी पुअर है और सीवियर है। मैं बात करूंगा एयर क्वालिटी को जो कैलकुलेट किए जाते हैं, एट पॉल्यूटेंट में किया जाता है, ground level ozone, PM ten, PM two point five, carbon monoxide, sulphur dioxide, nitrogen dioxide, ammonia या लेड। ये लॉन्च किया था 2014 में, one number one colour one description, और ये डेवलप किया था सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने in consultation with IIT Kanpur. तो आगे बात कर लेते हैं marriage age at 21, Lado panchayat puts UP parties on notice. यहाँ पर बात की जा रही है। देखिए सबसे पहले अगर मैं बात करूँ कुछ इनिशिएटिव मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा। पर्टिकुलर वीमेन एम्पावरमेंट या वीमेन से रिलेटेड कोई भी टॉपिक आता है तो आप उसको कैसे मेंशन कर सकते हैं। सबसे पहला जो ये टॉपिक है सेल्फी विथ डॉटर इनिशिएटिव, ये एक अच्छा इनिशिएटिव था जिसमें आपकी जो न्यू बॉर्न गर्ल है उसके साथ आप सेल्फी खींचो और पोस्ट करो ताकि वीमेन एम्पावरमेंट बढ़े, वीमेंस का महत्व बढ़े, राइट। समाज में इक्वल तरीके से देखा जाना चाहिए महिलाओं को भी, ठीक है। तो ये सेल्फी विथ डॉटर इनिशिएटिव पहला है। दूसरा क्या है, यहाँ पर मैरिज एज से रिलेटेड की बात की जा रही है कि 21 करनी चाहिए या नहीं। हालांकि मैं एज ए देखिए न्यूज़ में तो बहुत सारे आर्टिकल ऐसे पब्लिश होते रहेंगे, बट आपको क्या करना है यार, आपको ये करना है कि क्या वो पर्टिकुलर UPSC के लिए अच्छा है, UPSC के लिए रेलिवेंट है, UPSC में क्या पूछा जाएगा वो मैं डिस्कस करता हूँ, आपको बता देता हूँ। यहाँ पर बात करते हैं महिलाओं की जो लीगल एज है उसको बढ़ाने के बारे में। देखिए अगर मैं बारे में बात करूं, PRELIMS के लिए क्या रखना है, लीगल एज क्या रहेगी वीमेंस के लिए, MAINS के लिए क्या आएगा, कि प्रोज एंड कॉन्स क्या हैं, तो दोनों को ही ये समराइज़ करके हमने कंप्लीट कर दिया है। सबसे पहले न्यूज़ में क्यों रहा था, अभी एक बिल लाया जा रहा है 2021 में कि जो एज है विमेंस की मैरिज की 18 से 21 कर दी जाएगी, बट इसके लिए, इसको करने के लिए बहुत सारे सुधार भी करने पड़ेंगे, जैसे prohibition of child marriage act 2006, इसमें सुधार करना पड़ेगा। और इससे पहले एक टास्क फोर्स भी बनाई गई थी जया जेटली की, और आप ये याद रखना ये टास्क फोर्स या ये पर्टिकुलर नाम किससे एसोसिएटेड है, ठीक है। अब एक्चुअल में इस बड़े मुद्दे पर बात क्यों हो रही है कि यार महिलाओं के अगर मैरिज एज को 18 से आप 21 करना चाह रहे हो, ठीक है, मैरिज के अगर 18 से 21 करना चाह रहे हो तो तब क्या होगा, right. The task force was set up to reexamine the age of marriage and its correlation to health, social indices जैसे इन्फेंट मॉर्टेलिटी है, मैटरनल मॉर्टेलिटी है, न्यूट्रिशन लेवल है, ये सब चीज़ें, ठीक है, ये सब डिपेंड करता है किस पे, इन सब चीज़ों में। अब देखिए बैकग्राउंड बहुत सिंपल है। सबसे पहला जो लिमिट्स तय की गई कि कितनी होनी चाहिए, the minimum age of marriage was prescribed for the first time, पहली बार हो रही थी जिसे शारदा एक्ट 1929 कहा गया। बाद में इसको बदला गया चाइल्ड मैरिज रेस्ट्रेंट एक्ट 1929 में, ठीक है। तो सबसे पहला एक्ट आपको याद रखना है। अभी देखिए महिलाओं से रिलेटेड बात चल रही है तो आपको पता होना चाहिए ना बैकग्राउंड। ये नोट्स हम इस पे ही इतना ज़्यादा क्यों ध्यान देते हैं, ये ऐसा नहीं है कि यार हम ऐसा कर रहे हैं वैसा कर रहे हैं, नहीं, बट मैं ये चाहता हूँ कि यार आप लोग डाइवर्ट ना हो। जो इनिशियल फ्रेशर होते हैं, अपने से बड़े आ, कोई भी सीनियर होता है उससे बात करते हैं, फिर वो इन्फ्लुएंस हो जाते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पर पर्टिकुलर सब लोगों को बार बार ये आपसे बोलना पड़ेगा, आपको क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, ये सबसे बड़ी आ, बात है, ठीक है। उसके लिए कुछ मत करो, ब्लाइंड फेथ रखो pr publication में। लोगों ने रखा, लोगों को सक्सेस मिली है। अभी इंटरव्यू देख लो आप pr publication में, पिछले बार हमने PRELIMS के, हर बार भी ये कहता हूँ क्योंकि लोगों को पता नहीं रहता है, लोगों को एक सही पाथ में UPSC क्रैक करना बहुत सारे लोग नहीं कर पाते, पर पर्टिकुलर कैसे कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, क्योंकि डाइवर्ट हो जाते हैं वो, ठीक है, उसको हम आपको फॉलो करवाएंगे। 1979 the law was amended to raise the minimum age of marriage to 18 years from the girls and 21 years for boys. और इसके बाद धीरे धीरे 18 साल महिलाओं की कर दी गई, 21 साल जो है मेल्स की कर दी गई। बट अब क्या होता है, अलग अलग धर्मों में अलग अलग नियम भी रहते हैं। जैसे for Hindus, Hindu marriage act है 1955 का, उसने 18 साल की है। इस्लाम धर्म में जो marriage of minor who has attained puberty is considered valid, इस्लाम में ऐसा होता है जिसने प्यूबर्टी, अब प्यूबर्टी कंसिडर क्या करेंगे, ठीक है, किस में करेंगे। जनरली बहुत जगह डेफिनेशन होती है 18 प्लस, 16 प्लस, पर इस्लाम में कोई ऐसा पर्टिकुलर एज डिफाइन नहीं की गई है। स्पेशल मैरिज एक्ट उन्नीस सौ चौवन, prohibition of child marriage act 2016, उसने भी प्रिस्क्राइब किया है ऐसी। अब बात करते हैं, ये तो था बैकग्राउंड की यार क्या क्या पर्टिकुलर चीज़ें हैं, पर pros of raising minimum age for marriage for women, फ़ायदा क्या होगा अगर 18 से 21 बढ़ा दी गई। आपसे पूछा गया किसी महिला की विवाह करने की एज 18 से 21 कर दी गई तो फ़ायदा क्या होगा। वीमेन एंड चाइल्ड वेलफेयर, सही बात है। Mother plays the greatest role of all by both in relation to her under nourishment and that of her child. And early age of marriage, right, early pregnancies, nutritional level mothers का, ये सब चीज़ें इंपैक्ट करती हैं। Women empowerment and gender parity, ठीक है, चाइल्ड मैरिज को टैकल करना, ये सब चीज़ें इससे हो सकता है। The law to prevent child marriage doesn't work very well. अच्छे से देखिए, कोई भी कानून लाया जाता है तो उसको इम्प्लीमेंट करने सबसे बड़ी बात है। अभी नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे में रिपोर्ट दी, तो मैं जो नोट्स दिए हैं इसमें सब कॉन्साइज हैं, हर फैक्ट है। तो मैरिज एज से अगर कोई भी क्वेश्चन आ गया तो आप इसको डाल सकते हैं, ठीक है। ये हमने डिस्कस कर लिया है, राइट। इससे फ़ायदे क्या होंगे? बूस्टिंग एजुकेशन, शिक्षा का स्तर बढ़ेगा, स्किल और बिजनेस ट्रेनिंग, सेक्स एजुकेशन चलाई जाएगी स्कूल्स में। इससे पर्टिकुलर क्या होता है, देखिए सेक्स एजुकेशन चलाना कितना ज़्यादा अभी प्रोटेक्शन यूज़ करना चाहिए वाइल सेक्सुअल इंटरकोर्स। अब ये बातें हमारे समाज के हिसाब से बहुत सारे लोग नहीं करते, बट ये प्रमोट करना है क्योंकि इससे सबसे ज़्यादा ना आपको मैं बता दूं इकोनॉमिक एस्पेक्ट जो नेगेटिव चीज़ें चली जाती हैं, ठीक है। मतलब पॉकेट एक्सपेंडिचर आपने सुना होगा, अगर एक मिडिल क्लास फैमिली में अगर हेल्थ से रिलेटेड किसी को बीमारी हो जाए तो सारे पैसे उस पर लग जाते हैं। तो यही चीज़ें, अवेयरनेस पहले से ही होंगी, हेल्थ हाइजीन सही रहेगा तो सबका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ेगा, ठीक है। स्कूल जा सकते हैं, मास अवेयरनेस प्रोग्राम भी इससे चलेगा। जैसा अभी मैं मास अवेयरनेस प्रोग्राम क्रिएट कर रहा हूँ UPSC के ही बच्चों के लिए और सभी एग्जाम। अब तो हमारी 22 मेंबर की टीम है यार, अब सब देखो एक बहुत बड़ा रिवॉल्यूशन आने वाला है डिजिटल मीडिया के क्षेत्र में, इंडिया को एक नया चेहरा मिलेगा। मजाक कर रहा हूँ, पर्टिकुलर हम बात करेंगे उसके बाद में। कल व्लॉग भी देखोगे, हमने एक जंगल में शूट किया है। सभी जितने लोग हैं कमेंट जो वीडियो देख रहे हैं उन सबको मैं पर्टिकुलर लिंक शेयर करूंगा। सभी जो पेड यूज़र हैं उनके सबके जो नंबर हैं वो सेव हैं पर्टिकुलर, पर किस environment में करना चाहिए आपको भी, जैसे लाइब्रेरी है वैसे ही हमारा जंगल के अंदर है। चलो ये बात हम बाद में करेंगे, बट हम उसके बात करते हैं चिलिका लेक। नाउ चिलिका लेक अपने आप में सबसे रिच बायोडाइवर्सिटी का एक रीजन माना जाता है। Migratory birds found dead near Chilika lake in Odisha. Migratory birds वो ऐसी बर्ड्स होती हैं जो सीजन वाइज एक जगह से दूसरी जगह जाती रहती हैं। तो बहुत लाख के नंबर में migratory birds fly down from others parts of globe to Odisha Chilika lake, the largest wintering ground for birds in the Indian subcontinent around this time every year. During regular patrolling our staff detected carcasses, मतलब जो मृत होते हैं, of 29 birds dumped at Ratamati near Bada Pokhariya. आपको इतने सब नाम जानने की ज़रूरत नहीं है, बट चिलिका लेक में अपने आप में एक रिच बायोडाइवर्सिटी वाला एरिया है। नाउ चिलिका लेक के बारे में बात करूं, Chilika lagoon lies in Odisha state along the eastern coast of India. It is connected to the Bay of Bengal through a narrow sea mouth. Chilika is also a lagoon. Lagoon बहुत बहुत सिंपल सी बात है। लगून का मतलब क्या होता है कि एक रिवर है, अगर सॉल्ट वाटर के बहुत सारे पैरामीटर होते हैं, सॉल्ट वाटर जैसे वो पानी है उसमें सॉल्ट का कंटेंट कम होगा, लगून में सॉल्ट का कंटेंट ज़्यादा होता है। ये लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर लगून है with estuarine character that sprawls along the east coast. It is the largest wintering ground for migratory waterfowl found anywhere on the Indian subcontinent. It is one of the hot spot of biodiversity in the country and some rare, vulnerable and endangered species listed in IUCN red list. और बहुत सारी जो माइग्रेटरी बर्ड्स हैं या कोई भी स्पीसीज हैं वो इंडेंजर्ड कैटेगरी में या आईयूसीएन की किस किसी क्रिटिकल इंडेंजर्ड कैटेगरी में लिस्ट देखने को मिलती हैं। चिलिका के बारे में एक खास बहुत बड़ी जानकारी, चिलिका को as the first Ramsar site of India घोषित कर दिया गया था। The Nalabana island with the lagoon is notified as a bird sanctuary under wild life protection act, right. बात करते हैं वर्ल्ड लेवल की। China replaces controversial party secretary in Xinjiang, US held him responsible for Uyghur crackdown, calling his policy genocide. अब यहाँ पर एक सेक्रेटरी है, मतलब एक बंदा है, चाइना का टॉप ऑफिशियल अगर मैं बात करूं तो उसके अंडर ये चाइना के जियानजेंग रीजन में जो वेस्ट साउथ का एरिया है, साउथ वेस्ट का एरिया है, वहाँ पर जो है उग्यूर मुस्लिम रहते हैं। अब चाइना क्या कर रहा है, उनको क्रिटिसाइज, एक्सप्लॉयटेशन कर रहा है, बहुत सारे लोगों को मार रहा है, ठीक है, सेंटर में डाला गया है उनको। अब बात यहाँ पर बेसिक ह्यूमन राइट जो हैं वो फॉलो नहीं किए जा रहे हैं। यूएस ने क्या कहा इस टॉप ऑफिशियल्स को लेकर कि जो उग्यूर मुस्लिम है उनके अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन किया जा रहा है। तो चाइना ने क्या करा, replaces controversial party secretary in Xinjiang region. But बात यहाँ पर यह आती है कि यार उग्यूर क्या है, मुस्लिम है, माइनॉरिटी है, चाइना की सरकार जो है एक्सप्लॉयटेशन कर रही है, ह्यूमन बेसिक जो मौलिक अधिकार हैं, बेसिक जो मानव अधिकार हैं वो इनको नहीं मिल रहे हैं।
अब क्या होता है इंडिया के रिस्पेक्ट में आप इसे कैसे जानोगे? इंडिया और चाइना का डिस्प्यूट चलता है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में, तो इंडिया जैसे कश्मीर का मुद्दा चाइना उठाता है ना हर ग्लोबल प्लेटफॉर्म में, तो आप एक सॉल्यूशन ये भी लिख सकते हो कि, अ, जो चाइना है, अ, इंडिया है वो चाइना को, चाइना के मुस्लिम को जो एक्सप्लॉइट कर रहा है इस मुद्दे को भी ग्लोबल लेवल पे उठाए, राइट। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट की, ये telescope on million mile voyage. The world most powerful space telescope on Saturday blasted off into orbit, headed to an outpost 1.5, uh, million kilometer from Earth after several delays caused by technical glitches और टेक्निकल हिचेस, राइट। जो टेक्निकल, uh, एरर आ जाते हैं उसके वजह से जो major, uh, most powerful space telescope माना जाता है उस पर ब्लास्ट हो गया। The James Webb space telescope some 3 decades and billions of dollar in the making left Earth closed in its Ariane 5 rocket from the Kourou Space Center in the French Guiana. ये जो geography का टर्म है, कहाँ से ये स्पेस सेंटर है, जैसे भारत के, चलो इसरो कहाँ है ये बताना आप, ठीक है, विक्रम साराभाई वाला कहाँ है, ठीक है ना, ये चीज़ आपको बतानी है। बट हम बात करेंगे जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप की। बात करते हैं जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप की। जीएस पेपर 3 में टॉपिक है awareness in space. Engineers have unboxed the James Webb Telescope in the French Guiana and will now prepare it for launch. अब ये ब्लास्ट भी हुआ है। JWST is one of the grand scientific project of 21st century and will ride to orbit on the 18 December. ठीक है, बट अब ब्लास्ट भी हो गया। ये है जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप। आ, यहाँ पर प्राइमरी मिरर लगा रहता है, secondary mirror, sunshade, solar array, spacecraft. Generally इनको एनर्जी कहाँ से मिलती है? सन से ही, तभी ये मिरर फिट किए हैं, ठीक है, तभी, नहीं तो यार फ्यूल ऐसा कौन सा काम करेगा, पेट्रोल चलेगा क्या? नहीं यार, ठीक है, मजाक कर रहा हूँ पर रियल बात है, ठीक है, ऐसे नहीं यार वाली मजाक कर रहा हूँ, बट मिरर लगाना जरूरी है क्योंकि सोलर एनर्जी से बहुत ज़्यादा चलती हैं। ना बात करते हैं Taliban government scrap Afghan election body. देखो तालिबान ने अफगानिस्तान में जो पोल्स कराता था, वोटर आईडी ये सब लिस्ट करेगा, तालिबान ने अफगान की इलेक्शन बॉडी को ही हटा दिया गया। देखो कितना ज़्यादा डेमोक्रेसी वर्स्ट हो चुकी है। हालांकि अभी मैं अफगानिस्तान के बारे में बताऊंगा कितना ज़्यादा इकोनॉमिक क्राइसिस से झूल रहा है अभी अफगानिस्तान। म्यांमार में मिलिट्री कूप चला है, 1 फरवरी से 30 लोगों को मारा गया। ऑल ओवर इंडिया में यार कहीं भी पीस नहीं है, शांति नहीं है, हर समय दंगे फसाद ये सब चलते रहते हैं, राइट। और ऐसा सिर्फ ऑल ओवर इंडिया नहीं है, हर जगह चल रहा है, ठीक है, ऑल ओवर वर्ल्ड चल रहा है। यहाँ पर बात करते हैं study of distant magnetar reveals facet of exotic star. ये सबसे बड़ी बात है और science एंड टेक्नोलॉजी का सबसे अच्छा आर्टिकल है। सबसे पहले मैं एक आपको बता देता हूँ मैग्नेटार क्या होता है। मैग्नेटार एक रेयर कॉम्पैक्ट न्यूट्रॉन का टाइप है, ठीक है। अब क्या है ये, इसका मतलब बहुत सिंपल सी बात है, जिसकी खुद की एनर्जी है, मैग्नेटिज्म है, वो मैग्नेटार है। Magnetar they have study in about 13 billion light years away in the direction of N G C 253। अब यहाँ पर क्या है, जैसे मैं कहूँगा ना इंडिया है, यूएसए है। वैसे गैलेक्सी के नाम दिए हैं, तेरह million light years, light year distance का होता है, ठीक है, कितनी दूरी पर है। अब इतना बड़ा डिस्टेंस है तो तभी लाइट ईयर से, अब यहाँ लाइट ईयर से थोड़ा ना बोलोगे ना, लाइट ईयर में तो ख़त्म हो जाएगी zero point zero zero light year में भी, ठीक है। तो हम बात करते हैं N G C two five three galaxy के पास मैग्नेटार देखने को मिला। ओके, उसके साथ साथ magnetar are relatively rare object with only about thirty having been spotted within the Milky Way so far. मतलब the present magnetar is only the second one to be studied which is located outside the galaxy. During the course of their evolution massive, कैसे एक मैग्नेटार बनता है? मैग्नेटार की मैंने कहा खुद की एनर्जी है, मैग्नेटिज्म है। अब ये क्या होता है, बहुत सारी दूसरी चीज़ों को भी इम्पैक्ट करेगा। During the course of their evolution massive stars with masses around 10 से 25 times the mass of sun, मतलब ऐसे बड़ा बड़ा स्टार जो सन से भी, सोचो सन से भी 10 से 25 गुना भारी है, eventually collapse and shrink to form very compact object called neutron star. समझ में आ गया? सन से भी ज़्यादा जिनका मास है वो टूट रहे हैं, कोलैप्स कर रहे हैं और छोटा एक कॉम्पैक्ट बना दे रहे हैं, उसे न्यूट्रॉन स्टार कहते हैं, और उसी का एक टाइप है मैग्नेटार। समझ में आ गया? बस इससे ज़्यादा यार आपको कुछ जानकारी लेने की ज़रूरत नहीं है। ओके, चलिए बात करते हैं what are the head and tail winds in the economy. कभी ऊपर जा रही है इकोनॉमी, कभी नीचे जा रही है। पेंडेमिक के दौरान तो बहुत ज़्यादा श्रिंक भी हो गई, राइट। पर हमारी जो इकोनॉमी है वो किस टाइप की इकोनॉमी है, V shaped economy, K shaped economy, ये ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ। सबसे जो बुरी इकोनॉमी होती है वो एल शेप्ड होती है। क्यों? एक बार इकोनॉमी नीचे चले जाएगी फिर उठेगी नहीं। वी इकोनॉमी अभी हमारी चल रही है, मतलब एक बार नीचे गई थी ड्यूरिंग द पेंडेमिक, धीरे धीरे अब डिमांड सप्लाई बढ़ रही है, तो यही होता है। और इस इकोनॉमी के ग्राफ को आरबीआई आपको और अच्छा एक्सप्लेन कर सकती है। ओके, चलिए हम बात करते हैं अफगानिस्तान में। यार अफगानिस्तान का इशू इतना ज़्यादा सीरियस है, ऑलमोस्ट 80% जो फॉलन अफगान गवर्नमेंट बजट है केम फ्रॉम इंटरनेशनल असिस्टेंस। तो यहाँ पर से एक्चुअल जो वीडियो रिकॉर्ड हो रही है वो एस्पिरेंट को भी देखेगी। ना बात करते हैं almost 80% of fallen Afghan government budget came from international development assistance. मतलब आप समझ रहे हो कि ये जो अशरफ गनी की सरकार थी, अफगानिस्तान पहले डेमोक्रेसी थी, इलेक्शन हुआ था उसमें, अब अशरफ गनी सेंट्रल एशिया कंट्री में चले गए हैं, कतर चले गए हैं, राइट, छोड़ के, क्योंकि आ कौन चुका है अब एक टेररिस्ट ग्रुप तालिबान। अब क्या होता है, सोचो इकोनॉमिक क्राइसिस कितना ज़्यादा है। पहले भी जो अफगान की सरकार है अस्सी परसेंट जो इंटरनेशनल असिस्टेंस आता था, मतलब कभी यूएसए दे देगी, कभी कोई दे देगा। तो अब क्या हुआ, पंद्रह अगस्त को तालिबान पे कैप्चर किसने किया, तालिबान पे कैप्चर किया, आ, मतलब काबुल पे कैप्चर किया, अफगानिस्तान पे कैप्चर किया तालिबान ने, राइट। और अब यहाँ पर बात की गई है, देखो जैसा मैंने बोल रहा हूँ इंटरनेशनल असिस्टेंस की, the US has also frozen nearly 9.5 billion of Afghan central bank asset. US अब उसको असिस्टेंस दे ही नहीं रहा है, mainly held in New York Fed American financial institution. अब यहाँ पर एक और चीज़ बात बता देता हूँ, यूनाइटेड नेशन की अगर मैं बात करता हूँ, यूनाइटेड नेशन की जो एजेंसीज हैं उनका एक फैक्चुअल डिटेल है। उनके कहने का मतलब है कि 23 मिलियन अफगानिस्तान के ऐसे लोग हैं, ठीक है, that about 23 millions of Afghanistan, nearly 40 millions people are facing acute food shortage, ठीक है। कितनी? आ, जो मेजर, देखो अभी हाल ही में क्या हुआ, इंडिया की अगर मैं बात करूं, उसने क्या गेहूं किया। अगर इंडिया के क्या फॉर्मली रिकॉग्नाइज किया है भारत ने आ, तालिबान को? नहीं। 40 मिलियन पीपल को सफ़र करना पड़ रहा है फूड शॉर्टेज, ठीक है, फूड शॉर्टेज, ओके। नाउ जो एक्सट्रीम पॉवर्टी में है, मल्टीपल पॉवर्टी में, ये देखो यहाँ पर वही आर्टिकल है। अब यहाँ पर बात करते हैं कि यार तालिबान को किस कंट्री ने रिकॉग्नाइज किया है, कौन चाह रहा है कि ता, आ, मतलब तालिबान ही तालिबान बोल रहा हूँ यार, अफगानिस्तान बोल रहा हूँ, ठीक है। अफगानिस्तान पे किसने कंट्रोल किया है? तालिबान पे, ठीक है, तालिबान ने। और ये पीछे का इश्यू इतना फंबल क्यों हो रहा हूँ, या आप सबको पता है, हिंदू एनालिसिस जो देखते हैं उन सबको पता है। आ, थोड़ा सा कल रात ज़्यादा एडिटिंग करी मैंने, आ, शायद तीन या चार बजे मैं सोया कलर करेक्शन करके, और उसके बाद डायरेक्टली ये वीडियो बना रहा हूँ, तब थोड़ा सा रिकॉर्ड करने में आप सबको। चलिए इसको अभी हम बाद में करते हैं, इसको अपलोड भी करना है। तो यहाँ पर बात करते हैं कि कोई भी जो ऐसी कंट्री है formally recognise the Taliban regime this time, किसी भी ने भी फॉर्मली उसको रिकॉग्नाइज नहीं किया है। पाकिस्तान है, चाइना है, रशिया है, सेंट्रल एशियन रिपब्लिक्स है, उन्होंने हालांकि डिप्लोमेटिक रिलेशन बनाए हुए हैं। हालांकि मैं यहाँ पर सजेशन देना चाहूँगा एक्सपर्ट्स को भी और इंडिया की अथॉरिटी को भी कि देखिए पाकिस्तान, चाइना, रशिया अगर डिप्लोमेटिक रिलेशन बना रहे हैं तो भारत को भी उनके साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन बनाने चाहिए। ऐसा क्यों? क्योंकि भारत का यार इंटरेस्ट जुड़ा है अफगानिस्तान में, सलमा डैम, सहतूत डैम, राइट, और स्ट्रेटेजिक लोकेशन है। अगर भारत में कंट्रोल होगा, डिप्लोमे डिप्लोमेटिक रिलेशन होंगे अगर तालिबान के साथ, तो हम क्या कर सकते हैं, जो टेररिज्म फैल रहा है ना, जनरली अफगानिस्तान के ही थ्रू फैलाता है कौन? पाकिस्तान फैलाता है। पाकिस्तान को तो हम करना पड़ेगा कुछ, है ना। Qatar which hosted the Taliban US talks that led to American withdrawal from Afghanistan poses itself as a conduit between the West and the Taliban. अब वही सिंपल सी बात है, यूएस भी वो कर रहा है अपना इंटरेस्ट सभी जगह, और तालिबान मतलब अफगानिस्तान में सबसे ज़्यादा जो खेती होती है वो ड्रग्स की होती है, ओपियम पोपी, राइट। अब पहले क्या था नाइनटीन नाइन्टीज़ में तो पंजशीर वैली, पंजशीर वैली पे पूरी तरह कैप्चर नहीं कर पाए थे, बट इस बार पंजशीर को भी कैप्चर किया है। बट ऐसा नहीं है कि जो पंजशीर गोरिल्लाज हैं, पंजशीर के जो लोग हैं वो रिवॉल्ट कर रहे हैं अभी तालिबान के अगेंस्ट, राइट।
तो यहाँ पर आई थिंक मैं वीडियो बंद करूँगा। और जो लोग हिंदू एनालिसिस देख रहे हैं, ये व्लॉग भी शूट हो रहा है, ठीक है, इसको सबसे पहले व्लॉग ऑफ करते हैं, फिर उसके बाद हम बात करते हैं अभी की। चलिए आज की इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे, पूरा डिटेल जान लिए। मैं कहूँगा कि 25 December से 1 जनवरी तक हैवी डिस्काउंट सेल चल रही है, life time video plus complete UPSC का पैकेज है, yearly plan, current affair, guaranteed 60 batch, PDF video. तो आज की इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। बाकी सॉरी फॉर द पॉज, बीच में कॉल आ गया था, गारंटीड 60 बैच के जो बच्चे लेना चाह रहे होंगे पैकेज वाला, ठीक है, 1499 का है। और ये चीज़ जो अभी कॉल आया है ये आपको व्लॉग में भी देखने को मिलेगा। अभी बज रहे हैं 10:26, ये आई थिंक कल सुबह 9 बजे जिनकी कॉल आई थी उनके बारे में भी होगा मेंशन। ये सब व्लॉग में कैसा environment है ये सब, और मास अवेयरनेस वाला काम कर रहे हैं यार। आप सब लोगों की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि pr publication जो है उनका कंप्लीट पैकेज के बारे में सबको बताओ। ऑल ओवर इंडिया में क्वालिटी कंटेंट अच्छा हमसे ज़्यादा नहीं मिलेगा। आप मैच करो, आप कोई वीडियो देखो उस टॉपिक पे एमसीक्यू सॉल्व करो, सब आपको होंगे। और ऑल ओवर इंडिया में ऐसा कोई इंस्टीट्यूट नहीं होगा जहाँ पर history, geography, polity, economics एक ही बंदा पढ़ाए, आर्ट एंड कल्चर। यहाँ पर हमने ये इनिशिएटिव ले लिया है। Thank you, have a nice day. और आप सबको बहुत सिंपल से काम करना है, 7505134891 application के थ्रू भी आप कर सकते हैं। अभी मैं अपडेट कर दूंगा मोबाइल एप्लीकेशन, वहाँ के थ्रू भी पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है। आप Google pay, फ़ोन पे भी कर सकते हैं। Thank you, have a nice day.